हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम UPPCL TG2 exam के डॉक्यूमेंट पे चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं एग्ज़ाम में, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय। तो आप कोई डॉक्यूमेंट मिस न कर दें, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाना है और किस डेट का होना चाहिए। इसके बावजूद आपके अदर कन्फ्यूजन क्या हैं, आपका जो नेम गलत है किसी मार्कशीट में या कुछ और गलत है, तो आप इसको, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको सारी जानकारी मिल पाएगी। अदरवाइज कोई चीज़, कोई डॉक्यूमेंट्स आपने मिस किया तो सिलेक्शन में दिक्कत हो सकता है। आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ले जाना है टेंथ का मार्कशीट, टेंथ का मार्कशीट और आईटीआई सर्टिफिकेट, ठीक है। आईटीआई सर्टिफिकेट आपको ले जाना है और टेंथ का मार्कशीट। हम तो कहते हैं कि आपने जितनी पढ़ाई की है अभी तक, जितना क्वालिफिकेशन है आपका, सारे सर्टिफिकेट आपको आप ले जाइए। टेंथ का मार्कशीट और आईटीआई तो अनिवार्य है, इसको ले जाना ही है। आपने जितनी पढ़ाई की है, क्वालिफिकेशन जितना है आपका, वो सब ले जाइए आप, वो ओरिजिनल प्लस जीरोक्स। तीसरा नंबर पर, तीसरा नंबर पर आपको चाहिए ओबीसी कास्ट सर्टिफिकेट। तो ओबीटी, ओबीसी कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए आपको। ये आपको चाहिए 31 मार्च 2020 के बाद का, 31 मार्च 2020 के बाद का ओबीसी कास्ट सर्टिफिकेट आपको चाहिए, उसके पहले का नहीं चाहिए, पहले का नहीं चाहिए। 31 मार्च 2020 के बाद का चाहिए आपको ओबीसी सर्टिफिकेट। चलिए अब बात करते हैं डोमिसाइल। अगला नंबर जो है, नंबर वाइज मैं भूल जा रहा हूँ दोस्तों, लेकिन आप याद रखेंगे। अगला जो नंबर है डोमिसाइल, निवास प्रमाण पत्र आपको ले जाना है, वो 31 मार्च 2017 के बाद का, 31 मार्च 2017 के बाद का आपका निवास प्रमाण पत्र यानी डोमिसाइल होना चाहिए।
आप अपने करंट का सर्टिफिकेट जितना ही रखेंगे उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो देखिए, ओबीसी 31 मार्च 2020 के बाद का चाहिए और डोमिसाइल निवास प्रमाण पत्र 31 मार्च 2017 के बाद का चाहिए, पहले पहले का नहीं चाहिए। आपको दोनों सर्टिफिकेट जो है बाद का चाहिए इस डेट तक का, ठीक है। तो आप इस डेट को याद रखेंगे। ओबीसी के लिए 31 मार्च 2020 के बाद का चाहिए और डोमिसाइल के लिए 31 मार्च 2017 के बाद का चाहिए। चलिए अगले डॉक्यूमेंट पे चर्चा करते हैं। अगला जो डॉक्यूमेंट है वो आपको आधार कार्ड लेकर जाना है। आधार कार्ड लेकर जाना है, वो आपको अनिवार्य है। आईडी के रूप में आधार कार्ड आपको लेकर जाना है। अगला डॉक्यूमेंट्स है, आपको फ़ोटो लेकर जाना है, अपना अपना फ़ोटो लेकर जाना है जो आपने फॉर्म फिलअप करते समय जो आपने अपलोड किया था, सेम फ़ोटो लेकर जाना है। एक आध ठो फ़ोटो उस समय का बचा होगा तो उसके कम से कम आप दस, आठ से आठ से दस उसके कॉपी करा लीजिएगा फ़ोटो के, और निकलवा लीजिएगा। आठ से दस फ़ोटो आपको निकलवा लेना है जो आपने फॉर्म फिल फिलअप करते समय फ़ोटो अपलोड किया था, सेम फ़ोटो आपको लेकर जाना है। तो फ़ोटो हो गया। अब आपको लेकर जाना है ऑनलाइन फॉर्म एप्लीकेशन, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म लेकर जाना है। जो ऑनलाइन फॉर्म आपने अप्लाई किया था एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय, उसका एक प्रिंट आउट आपको लेकर जाना है। अपने एप्लीकेशन फॉर्म का एक प्रिंट आउट आपको लेकर जाना है। अगर बाई चांस आपको प्रिंट आउट भूल गए हों, खो गए हों, तो उसके स्थान पर आप एडमिट कार्ड अगर है तो एडमिट एडमिट कार्ड लेकर जा सकते हैं। अगर एडमिट कार्ड नहीं है तो दुकानदार ने फॉर्म भरते समय दुकानदार ने फॉर्म भरते समय आपको दिया होगा स्लिप, वो स्लिप लेकर जाइए। देखिए, तीनों में से कोई आपको अनिवार्य है लेकर जाना है। या तो एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट लेकर जाइए, या एडमिट कार्ड लेकर जाइए, या जो फॉर्म भरते समय आपको स्लिप दिया गया है उसको लेकर जाइए। मैसेज मैसेज वगैरह अगर आया हो तो आप उसका भी प्रिंट आउट निकाल लीजिए। ये सब दिखाना वहाँ पर अनिवार्य है। तो आप इनमें से कोई अपना एक प्रूफ के तौर पर ज़रूर लेकर जाइएगा।
अगला हम बात करें स्वतंत्रता सेनानी की बात करें, यानी फ्रीडम फाइटर की बात करें, तो स्वतंत्रता सेनानी के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए। आपको अपने ज़िले के डीएम से पत्र बनवाना है। स्वतंत्रता सेनानी के लिए, फ्रीडम फाइटर के लिए ज़िले के डीएम से पत्र बनवाना है। अगर ये, ये अगर ये संभव नहीं हो पा रहा है तो आप किसी बड़े पोस्ट वाले सम्मानित व्यक्ति से अपना पत्र बनवाना है। स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी के लिए किसी बड़े पोस्ट वाले सम्मानित व्यक्ति से आपको अपना पत्र बनवाना है और लेकर जाना है। ये फ्रीडम फाइटर के लिए है, स्वतंत्रता सेनानी के लिए है। या तो आप अपने ज़िले के डीएम से अपना पत्र बनवाएंगे या फिर अपने बड़े पोस्ट वाले किसी सम्मानित पर्सन से आप ये पत्र बनवा कर ले जाएंगे। अगला डॉक्यूमेंट पे चर्चा करते हैं। तो देखिए, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाना है।
ये मॉडर्न स्कूल वाला बेटा आए मॉडर्न स्कूल से जौन मिलल है ना।
एक बार मैं फिर से रिवाइज कर दे रहा हूँ, आप उस बात को ध्यान दीजिएगा और उसके बाद हम चर्चा करेंगे कि आपको
नहीं आई तो चाचू से समझ।
उसके बाद हम चर्चा करेंगे कि आपका जो मार्कशीट वगैरह में गलतियां हैं, मिस्टेक है, उसको उसका सॉल्यूशन क्या है, उस पर हम चर्चा करेंगे। तो एक बार फिर से डॉक्यूमेंट्स को सुन लीजिए आप। करेक्ट, साथ ही साथ आपको करेक्टर सर्टिफिक सर्टिफिकेट भी आपको लेकर जाना है। तो आप एक बार सुन लीजिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, मैं फिर से दोहरा दे रहा हूँ, ठीक है। टेंथ का मार्कशीट चाहिए, आईटीआई सर्टिफिकेट चाहिए, ओबीसी सर्टिफिकेट चाहिए 31 मार्च 2020 के बाद का, डोमिसाइल चाहिए, निवास प्रमाण पत्र आपको चाहिए, या आपको 31 मार्च 2017 के बाद का डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए। इसके बाद आपको करेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए, करेक्टर सर्टिफिकेट भी आपको लेकर जाना है। इसके बाद आपको फ़ोटो लेकर जाना है। फ़ोटो, सेम फ़ोटो जो आप फॉर्म फिलअप करते समय अपलोड किया था, वही फ़ोटो आपको लेकर जाना है। 8 से 10 फ़ोटो कॉपी करा के, यानी कि आपको फ़ोटो लेकर जाना है अपना, जो आपने अपलोड किया था फॉर्म फिलअप करते समय, सेम फ़ोटो आपको लेकर जाना है। इसके बाद आधार कार्ड आपको लेकर जाना है। आधार कार्ड, इसके बाद एप्लीकेशंस फॉर्म, एप्लीकेशंस फॉर्म का प्रिंट आउट आपको लेकर जाना है। जो आपने फॉर्म फिलअप किया था उस फॉर्म का प्रिंट आउट या एडमिट कार्ड या फिर स्लिप, आपने फॉर्म फिलअप करते समय जो दुकानदार ने या आपको जो स्लिप मिला होगा उसको लेकर जाना है या आपको एडमिट कार्ड लेकर जाना है। तो आप इस बात को ध्यान रखेंगे। और इसके बाद आपको अगर आपके नेम वगैरह में, मार्कशीट वगैरह के नेम वगैरह में आपको अगर कोई मिस्टेक हो गया हो तो आप वहाँ पर एफिडेविट बनवाएंगे। एफिडेविट बनवाएंगे या कचहरी, आपके कचहरी तहसील में बनेगा एफिडेविट, उस एफिडेविट को आपको लेकर जाना है, तब जाकर आपका वो अलाउ हो जाएगा। आपके कोई मार्कशीट वगैरह में अगर नाम वगैरह, नेम वगैरह गलत हो गया हो तो आप एफिडेविट लेकर जाएंगे जो आपके कचहरी तहसील में बनेगा, वो एफिडेविट आपको लेकर जाएंगे तो आपका वो अलाउ मान्य हो जाएगा, आपका नेम वगैरह गलत होने के जगह पर। तो आप, अगर आपका कोई नाम किसी भी मार्कशीट वगैरह में या अदर, अदर वर्ड्स गलत हो गए हों तो आप उसके जगह पर उसके, उसका सॉल्यूशन है, उसके जगह पर एफिडेविट लेकर जाएंगे जो आपके कचहरी तहसील में बनेगा और वही अलाउ हो गया, अलाउ होगा, मान्य होगा। एफिडेविट लेकर जाएंगे जो आपको अलाउ और मान्य होगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर करिएगा ताकि सभी स्टूडेंट्स अपना कोई भी डॉक्यूमेंट्स जो है मिस ना करे और सभी लोगों का सिलेक्शन हो जाए। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। और ये सारे जो है डॉक्यूमेंट्स जो है वीडियो को बैक करके देख लीजिएगा। ये जो हम डॉक्यूमेंट्स बताए हैं सभी डॉक्यूमेंट्स आप लेकर जाइएगा, एक भी मिस, मिस मत करिएगा। फिर से एक बार मैं दोहरा दे रहा हूँ, करेक्टर सर्टिफिकेट ओबीसी 31 मार्च 2020 के बाद का डोमिसाइल, डोमिसाइल चाहिए, 31 मार्च 2017 का डोमिसाइल सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट चाहिए, आईटीआई सर्टिफिकेट चाहिए, टेंथ का मार्क्स, टेंथ का जो है मार्कशीट चाहिए, एप्लीकेशंस फॉर्म या एडमिट कार्ड या स्लिप चाहिए। स्वतंत्रता सेनानी के लिए पत्र बनवाना है डीएम से या किसी सम्मानित व्यक्ति से। इसके बाद आपको लेकर जाना है आधार कार्ड, टेंथ का मार्कशीट, फिर आपको फ़ोटो लेकर जाना है जो आपने अपलोड किया था, फॉर्म फिलअप करते समय अपलोड किया था जो फ़ोटो, वही लेकर जाना है। स्वतंत्रता सेनानी के लिए आपको डीएम से या किसी सम्मानित पर्सन सम्मानित पर्सन से आपको सर्टिफिकेट बनवाना है। और इसके बाद जो नेम वगैरह मार्कशीट वगैरह में गलत हो गए हों तो उसके लिए आपको एफिडेविट लेकर जाना है, जो कचहरी और तहसील में बनता है, वही एफिडेविट आपको अलाउ होगा। तो ये सारे टॉपिक, सारे डॉक्यूमेंट्स हमने इस वीडियो में कवर कर दिए हैं दोस्तों, आप बैक करके देख लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।